नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग जो पिछले अध्याय में पढ़े थे 1950 से 1990 की भारतीय अर्थव्यवस्था, उसी को हम आगे की ओर बढ़ाएंगे। तो बच्चों, हम लोगों ने पिछली कक्षाओं में देखा था कि हमारे देश की जो आर्थिक व्यवस्था है, जो आर्थिक क्रियाएं जो चल रही थी, वो 1950 से 1990 के बीच में किस प्रकार से रही और उस समय हमारे देश में पंचवर्षीय योजनाओं को अपनाया गया और पंचवर्षीय योजनाओं का जो पंचवर्षीय योजनाओं का जो प्रभाव था वो हमारी अर्थव्यवस्थाओं पर क्या से पड़ा। तो इन सभी चीज़ों को हम लोगों ने पिछली कक्षा में देख लिया है। आज जो हम देखने जा रहे हैं, हमारा जो अगला अध्याय है वो है कि हमारे देश की कृषि की जो कृषि एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है और कृषि का क्षेत्र पर इनका क्या प्रभाव पड़ा और हमारे देश के कृषि का महत्व क्या है, इनकी विशेषताएं क्या हैं। तो जैसा कि बच्चों आप सभी जानते हैं कि हमारा देश हमेशा से कृषि प्रधान देश रहा है। अभी वर्तमान परिस्थितियां बदली हैं, परंतु जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उस समय हमारे देश की रीढ़ की हड्डी कृषि कही जाती थी, क्योंकि हमारे देश की अधिकतम जनसंख्या कृषि पर निर्भर थी। उनके जीविकोपार्जन का जो साधन था वो सिर्फ और सिर्फ कृषि था। हम बुनियादी तौर पर पूर्णतः कृषि पर निर्भर थे और इसी पे हमें विकास को ढूंढना था। तो हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था जो पूरी धूरी घूम रही थी कृषि पे, इन्हीं सभी की चर्चा हम करेंगे कि इनका क्या महत्व है, इनकी क्या विशेषताएं रहीं और भारतीय कृषि किन समस्याओं को जूझता रहा। क्या हम आज उन समस्याओं से उबर पाए हैं? क्या हमने एक आ, सफलता की राह की ओर बढ़े हैं या आज भी हम पीछे हैं? तो इन्हीं सभी चर्चाओं के साथ आज का जो अध्याय है वो प्रारंभ होता है। तो आज हम पहले देखते हैं कि हमारे भारतीय कृषि का क्या महत्व है हमारी अर्थव्यवस्था में, वो इस प्रकार है। तो बच्चों, हम लोग देखते हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का क्या महत्व है, यानी कि ये क्या भूमिका निभाती है। तो भारतीय अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली ये कृषि हमारे आजीविका पर हमारी जो भारतीय अर्थव्यवस्था की आजीविका का यह मुख्य स्रोत रहा है। हमारे देश की जनता लगभग, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था, 70 से 72% लोग सिर्फ और सिर्फ कृषि पर निर्भर थे।
परंतु ये डाटा धीरे धीरे बदला। हमारे जो आज की जो परिस्थितियां हैं, जब ये लगभग 50% लोग आज भी अपनी आजीविका को कृषि से ही प्राप्त करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि ये प्रारंभिक रूप से चलता आया कि लोग जो यहाँ के थे उन्हें क्या था, किसके पे निर्भरता हो गई थी? कृषि पे, क्योंकि वो एग्रीकल्चर को ही जानते थे, खाद्यान्नों को उगाना ही जानते थे, नई टेक्नोलॉजी को वो नहीं जानते थे कि किस क्षेत्र पे क्या कार्य किया जा सकता है। तो आजीविका का जो मुख्य स्रोत था वो था कृषि। तो इस प्रकार ये एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। क्यों? क्योंकि यदि देश की आधी आबादी कृषि पर कार्य कर रही है, यानी कि वो अपनी पूरी जीविकोपार्जन के लिए किस पर निर्भर हो रही है? कृषि पे। तो यानी जब कोई हमारी आय का साधन जो एक क्षेत्र है तो वो एक विशेष महत्व रखता है, क्योंकि आधे से ज़्यादा जनता कहाँ पे काम कर रही है? कृषि पे। तो इस पे कार्य करना अति आवश्यक था, क्योंकि हमारी पब्लिक को क्या आ रहा था? एग्रीकल्चर ही आ रहा था। तो ये एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो बच्चों, हम लोग देखते हैं कि हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था की जो अगले जो महत्व थे वो क्या थे। भारतीय अर्थव्यवस्था में जो महत्व रखा हमारी कृषि ने, वो अगला था राष्ट्रीय आय में योगदान। राष्ट्रीय आय यानी कि हमारे देश के जो आय हो रही है उसमें हमारे कृषि की कितनी हिस्सेदारी थी। तो जब हम बात करते हैं, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उस समय हमारे देश की हिस्सेदारी 55.4% वो कहाँ से आ रही थी? कृषि से आ रही थी। यानी कि हमारे देश की जो जीडीपी की बातें कर रहे थे उसमें 55.4% जो हिस्सेदारी थी वो हमारे कृषि की थी। और जब हम धीरे धीरे ये हिस्सेदारी आज कम हो गई है, 2011-12 में ये लगभग 14.4% थी और 2018-19 में ये लगभग 14% हो गई है। धीरे धीरे ये प्रतिशतता क्या हुई है, घटती है गई है। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि ये विकास नहीं कर रहा है। तो इसका जो राष्ट्रीय आय का, इसलिए राष्ट्रीय आय में जो हिस्सेदारी है कृषि की वो इतने प्रतिशत इसलिए है क्योंकि लगभग 50% लोग कहाँ पर निर्भर कर रहे हैं? कृषि पर निर्भर कर रहे हैं। वो अपना जीविकोपार्जन कहाँ से कर रहे हैं? कृषि से कर रहे हैं। परंतु आज की जो स्थिति है वो धीरे धीरे ये घटी है। अब ये घटने के बहुत सारे कारण हुए हैं। इसका अर्थ ये नहीं है कि ये कृषि पीछे हो गया है, कृषि में हम आगे हुए हैं, लेकिन द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र ने इसका स्थान ले लिया है। इसलिए राष्ट्रीय आय की जो हिस्सेदारी जो पहले बड़े भागों में थी वो घटकर आज लगभग 14% में हो गई है। अगले जो हमारे महत्व रखते हैं कृषि, आर्थिक विकास का आधार। अब ये आर्थिक विकास का आधार, बच्चों आप कहेंगे कि आपने अभी कहा कि हमारी जो राष्ट्रीय आय में जो हिस्सेदारी है वो धीरे धीरे कम हो रही है, परंतु ये आर्थिक विकास का आधार कैसे बना? तो आर्थिक विकास का आधार इस प्रकार बना कि हम जो आज आर्थिक विकास की बातें कर रहे हैं वो कहाँ बातें कर रहे हैं कि हमने उद्योग पे बहुत अपना एक अलग स्थान प्राप्त कर लिया है, हमारा तृतीय क्षेत्र बहुत विकास किया है। तो ये जितने भी विकास के क्षेत्र हैं कहीं ना कहीं वो कृषि पर निर्भर करते हैं। हमारा जो औद्योगिक क्षेत्र जो बातें करते हैं उस पर विकास कैसे हुआ है? उन्हें किसी भी उद्योग को एस्टेब्लिश कराने के लिए किस चीज़ की आवश्यकता होती है? वो आवश्यकता होती है कच्चे माल की। बिना कच्चे माल की किसी भी उद्योग की हम कल्पना ही नहीं कर सकते हैं। तो इन्हीं कल्पनाओं के आधार पे ये हम कह सकते हैं कि हमारे देश की जो आर्थिक विकास में जो वृद्धि हुई है उस पर एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है कौन? हमारा कृषि। क्योंकि भारतीय कृषि के बहुत सारे आ, होने की उपलब्धियां हैं, लेकिन परंतु क्या थी, तकनीकी कमी थी, बहुत सारे परंपरागत कारण थे जिसके कारण हम विकास नहीं कर पा रहे थे। तो जब पंचवर्षीय योजनाओं पे काम किया गया तो ये पाया गया कि जो आज हम आर्थिक विकास के दर की बातें कर रहे हैं, इसके आधार की बातें कर रहे हैं, तो ये आधार पूर्णतः किस पर निर्भर कर रहा था? कृषि पर निर्भर कर रहा था। तो हमारी जो अगली महत्वपूर्ण बिंदु है वो है विदेशी व्यापार में महत्वपूर्ण योगदान। अब हमारे कृषि का विदेशी व्यापार में कैसे महत्वपूर्ण योगदान है? हमारे देश में जो कृषि के जो उत्पादन जो थे, पहले क्या था कि हम इतना ही उत्पादन कर रहे थे कि अपने लिए खा खा पा रहे थे और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं कर पा रहे थे। लेकिन और हमारे देश में खाद्यान्नों को विशेष ध्यान दिया जा रहा था, लेकिन जब एग्रीकल्चर सेक्टर पे काम किया गया तब ये पाया गया कि हमारे देश में भी बहुत सारे ऐसे साधन हैं, बहुत सारे ऐसे संसाधन हैं जिसका उत्पादन हम करें और उसको हम निर्यात कर सकें। तो इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा था चाय, कॉफ़ी, मसाले और आपका कपास। क्यों? क्योंकि हम इससे क्या कर रहे थे, इसके आधार पर आ, हमारा निर्यात क्या हो रहा था, निर्यात के क्षेत्र में हम वृद्धि कर रहे थे। तो हमारे विदेशी व्यापार जो हो रही थी उसकी भी स्थिति काफ़ी सुधार में आई। तो एक विशेष महत्व रखता है कृषि, क्योंकि इसी के कारण हम विदेशों से कनेक्ट हो रहे थे। क्यों? पहले हम क्या थे, पहले हम हस्तकरघा उद्योगों में सबसे आगे थे, परंतु ये धीरे धीरे चीज़ें कहाँ पर बदली, कृषि पे बदली। कृषि ने भी अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई विदेशी व्यापार में, और इसमें सबसे महत्वपूर्ण, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण जो भूमिका निभाती है वो मसालों की। हमारा देश पूरे विश्व में मसाले उगाने में सबसे एक उत्तम स्थान रखता है, क्योंकि और देशों में ये मसाले मिलते ही नहीं हैं। तो इन सभी चीज़ों का निर्यात हुआ, तो ये किस क्षेत्र से है?
ये हमारे कृषि क्षेत्र से है, इसलिए एक विशेष महत्व है, क्योंकि ये भारत की अर्थव्यवस्था को जब हम कोई भी अर्थव्यवस्था यदि निर्यात कर रहा है, यानी वो क्या कर रहा है, विकास की ओर जा रहा है, इसलिए ये एक विशेष महत्व रखता था। विदेशी व्यापार में जो हमारी हिस्सेदारी जो निर्यात की थी वो लगभग अब 10% हो गई है, जो 2011-12 में 14.9% थी। ये धीरे धीरे देखने के क्रम में कम लग रहा है, परंतु ये हिस्सेदारी क्या कर रहा है, निर्यात में एक बढ़ावा दे रहा है कि हमारा देश भी कृषि के सामानों को क्या कर रहा है, निर्यात कर रहा है। तो निर्यात में जैसे जैसे भागीदारी बढ़ेगी तो हमारा देश क्या करेगा, विकास करेगा। अगली जो बिंदु है वो खाद्यान्न की आपूर्ति है। खाद्यान्न की आपूर्ति क्या है? हमारा देश जब प्रारंभ में क्या करता था, बस कृषि के वही कार्यों को कर रहा था कि हम सिर्फ अनाज उगा रहे हैं और अपने लिए अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर रहे हैं। परंतु हमारे देश में जब पंचवर्षीय योजनाओं पे काम किया गया तो एक समय एक ऐसी स्थिति खड़ी हुई थी जहां हमें विदेशों से खाद्यान्नों के लिए आयात करना पड़ा, जो एक गंभीर स्थिति खड़ी हो गई थी। क्यों? क्योंकि यदि कोई देश अपने खाने की चीज़ों को पूरा नहीं कर पा रहा है तो वो पूरी तरह से किसी और देशों पर निर्भर करेगा और निर्भरता पे क्या होगी, हमारे देश में विकास की ओर जो अग्रसर मार्ग पकड़े हैं उस पे हम रुकेंगे। हम लोगों को खाद्यान्न की आपूर्ति के लिए उस समय संयुक्त राज्य अमेरिका पर निर्भर होना पड़ता था। वहाँ से अनाज आते थे और ये अनाज वो लोग ऐसे अनाज को भेजते भेजते थे जो वहाँ के लिए वेस्ट था, वहाँ के लिए वो उपयोगी नहीं था, वो हमारे देशों में भेज देते थे और उन्हें हमें उच्च कीमत पर क्या करना पड़ता था, आयात करना पड़ता था। क्यों? क्योंकि हम भूखे तो नहीं रह सकते, भारत की जनता को हम भूखे नहीं रख सकते। इसलिए जब हमारी पंचवर्षीय योजनाएं प्रारंभ हुई तो जो पहली पंचवर्षीय योजनाएं थी उसमें प्रायोरिटी दी गई, प्राथमिकता दी गई, किसको दी गई? कृषि को दी गई। क्यों? क्योंकि कृषि के आधार पर ही हम अपने देश के लोगों का पेट भर सकते थे, हम वो खाद्यान्न की आपूर्ति कर सकते थे। इसी कार्य के अंतर्गत हमारे देश में बहुत सारे सुधार हुए, तकनीकी सुधार हुए, संस्थागत सुधार हुए और इन्हीं सभी का नतीजा आया हरित क्रांति। 1960 से 70 के दशक में हमारे देश में ये आई और देश में एक बहुत बड़ा जस्ट लाइक अ रिवोल्यूशन लेके आया। जो हम दूसरे देशों पर निर्भर कर रहे थे, वहाँ से खेती के, वहाँ से अनाज को मंगाते थे, अपने लोगों का पेट भरते थे, तो इन सभी चीज़ों से हम काफ़ी ऊपर आए और खाद्यान्नों की आपूर्ति हुई और इतनी भी होने लगी कि हमारा हमारे देश के लोगों का भी जो आवश्यकताएं हैं वो पूरी हों और इसके साथ ही साथ हम क्या कर सकें, निर्यात भी कर सकें। तो हमारे देश की ये जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाया किसने? हरित क्रांति ने। हरित क्रांति के कारण हम पूरी तरह से आत्मनिर्भर बने। तो ये कृषि की एक विशेष महत्व ये महत्वपूर्ण बिंदु रही जो देश के विकास और भारतीय अर्थव्यवस्था को बदल कर रखी। हमारा जो अगला महत्व है वो है व्यापार और सेवाओं में महत्व। अब ये बिंदु जो है इसकी जो चर्चा हम लोग करने जा रहे हैं, व्यापार और सेवाओं में इसका कैसे महत्व पड़ा। बच्चों, अभी जस्ट मैंने आप लोगों को बताया कि एग्रीकल्चर जो है वो क्या कर रहा था। आप हम लोग देख रहे हैं कि जीडीपी में इसकी जो भागीदारी होनी चाहिए थी, जो हिस्सेदारी होनी चाहिए थी, वो धीरे धीरे घट रही थी। इसका तात्पर्य ये नहीं था कि हम इसमें पिछड़ रहे थे, इसका तात्पर्य ये था कि हमारा दूसरा और तीसरा क्षेत्र क्या कर रहा था, विकास कर रहा था। तो जब हम व्यापार की बातें कर रहे हैं तो हमारे देश में जो भी व्यापार हो रही हैं उसका एक महत्वपूर्ण हिस्सा कौन रखता है? कृषि रखता है। तो कृषि के कारण ही यह व्यापार होता है। अनाजों का व्यापार हो रहा है, एक शहर, हम अपने देश के अंदर की ही बातें करते हैं, एक शहर से दूसरे शहर में जा रहे हैं, किसी आ, किसी क्षेत्र पे गेहूं का उत्पादन हो रहा है, किसी क्षेत्र पे धान का हो रहा है, किसी क्षेत्र पे तिलहन का हो रहा है। तो उन्हीं सब चीज़ों का क्या होता है, एक दूसरे से व्यापार होता है। तो देश के अंदर जो व्यापार हो रहे हैं वो किसके आधार पे हो रहे हैं? कृषि के आधार पर हो रहे हैं। तो इसलिए अर्थव्यवस्था में इसका विशेष महत्व है। और अब सेवा क्षेत्र, तो सेवा क्षेत्र क्या होता है बच्चों? आप लोग क्लास नाइन टेन से ही पढ़ते आ रहे हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था सॉरी भारतीय अर्थव्यवस्था कोई भी अर्थव्यवस्था तीन क्षेत्रों में बटी होती है, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तृतीयक यानी सेवा का क्षेत्र। तो कृषि सेवा के क्षेत्र को कैसे इंपैक्ट डाल रहा था, तो ये डालने का क्या कारण था, अब आप जानिए। परिवहन के साधन, बैंकिंग सुविधाएं हम लोग बातें करते हैं, और भी बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर की बातें करते हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये जितनी भी चीज़ें हैं वो किस पे निर्भर कर रही थी? कृषि पे। अब ये कृषि पे कैसे निर्भर कर रही थी? किसी भी, मान लीजिए हम उदाहरण ले लेते हैं एक शुगर मिल का, चीनी उद्योग का। चीनी उद्योग को क्या चाहिए? चीनी उद्योग को गन्ना चाहिए। और ये गन्ना कहाँ से मिलेगा हमें? कृषि से मिलेगा। तो कृषि क्षेत्र से इस गन्ने को लाने के लिए जहाँ ये फैक्ट्री बनी होगी वहाँ क्या करेंगे? वो गन्ना उठकर उस फैक्ट्री तक तो अब यूं ही नहीं चला जाएगा ना, तो वहाँ तक जाने के लिए क्या होने चाहिए? परिवहन के साधन होने चाहिए। तो ये सेवा क्षेत्र को बढ़ावा दिया ना, तो सेवा क्षेत्र इससे प्रभावित हुआ। और उस मील को को इस्टेब्लिश करने के लिए उन्हें क्या चाहिए? बैंकिंग सुविधाएं चाहिए ताकि वो लोन ले, अपना काम कर सके। तो आखिर ये क्यों हो रहा है? तो ये प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष पूरी तरह से महत्व रखता है व्यापार और सेवा के क्षेत्रों में। कौन महत्व रखता है? कृषि महत्व रखता है। तो और भी बहुत सारे महत्व इसमें रखा। हम इंटरनेशनल ट्रेड पे इसकी महत्ता को समझ सके। हमारे देश में जो बेरोजगारी की समस्याएं थी उस पर हमने कृषि का महत्व रखा। हम आत्मनिर्भर बने।
और भी बहुत सारे सब महत्वताओं को लेते हुए कृषि आया था। तो कृषि के विकास की जो बातें हो रही हैं या कृषि की बातें जो हो रही हैं, ये हमारे भारतीय अर्थव्यवस्था को बहुत अधिक प्रभावित करती हैं। तो इन्हीं प्रभावों के आधार पर अब आगे की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि भारतीय कृषि की विशेषताएं क्या रही हैं। भारतीय कृषि की पहली विशेषता जो है वो है कम उत्पादकता। अब कम उत्पादकता क्यों है? कम उत्पादकता का तात्पर्य क्या है, पहले ये जानना आवश्यक है। कम उत्पादकता का तात्पर्य ये है कि किसी प्रति हेक्टेयर जमीन पर वो जो अनाज उगाने की कैपेसिटी है वही वो बताता है कि कितनी उत्पादकता है। तो बच्चों, आप अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारा देश परंपरागत कृषि को झेल रहा था। हमारे देश में इतनी तकनीकी विकास नहीं थी जिससे कि उच्च उत्पादकता हो सके। तो तकनीकी विकास की कमी के कारण हमारे देश की जो उत्पादकता थी वो कम थी। इसका सिंपल एग्जाम्पल समझ सकते हैं कि दो लैंड है, दो ज़मीन है, एक ज़मीन पे हमने क्या किया, अच्छे से उर्वरक का प्रयोग किया, बीजों का प्रयोग किया, सिंचाई अच्छे से दी और सारी सुविधाओं से उसे परिपूर्ण किया। और एक जो भूमि थी उस पे हमने परंपरागत घर पे रखी बीजों को लाया, उसे बोया और उसके बाद उसके लिए कोई उर्वरक नहीं, जो घर पे उपलब्ध थे पारंपरिक, उसका प्रयोग किया। और सिंचाई के लिए हमने कहाँ पे निर्भरता दिखाई, बारिश यानी वर्षा पर निर्भरता दिखाई। इसके कारण क्या होगा, जब पूरे साल में फसल कंप्लीट हो जाएगी तो हमें ये परिणाम के रूप में प्राप्त होगा कि जिस पे सारी तकनीकी सुविधाओं का प्रयोग किया गया था और जिस पे बिल्कुल नहीं किया गया था, दोनों की उत्पादकता में कमी आई। तो इसी चीज़ को हमारा देश झेल रहा था कृषि के क्षेत्र पे। हमारी उत्पादकता क्या थी, कमी थी। अब उत्पादकता में कमी, अब आप बच्चे कहेंगे कि हमने तो पंचवर्षीय योजना में बहुत सारा कार्य किया तो उत्पादकता में वृद्धि क्यों नहीं हुई? तो इसमें वृद्धि नहीं होने के बहुत सारे कारण हैं कि ये जितनी योजनाएं चलाई गई, जितने भी कार्य किए गए, ये सभी लोगों तक नहीं पहुंचा। जिन क्षेत्रों पर पहुंचा वहाँ की उत्पादकता बढ़ी, परंतु जिन क्षेत्रों पर नहीं पहुंच पाया उत्पादकता नहीं बढ़ी। तो बच्चों, हम लोग इसे आगे इस डाटा के साथ देख सकते हैं कि हमारे देश की जो उत्पादकता है दूसरे देशों की, जब हम दूसरे देशों से इसकी तुलना करते हैं तो कम, तो हम कहाँ पर आकर खड़े होते हैं। तो हम बच्चों, आप इस डाटा में देख सकते हैं, ये अप्रैल 2014 के डाटा है, जिसमें अनाज के रूप में हम लोग जब चावल को ले रहे हैं तो चावल में भारत की जो उत्पादकता है, जो प्रोडक्टिविटी है, वो कितनी है, 3.6 पर हेक्टेयर।
उसके बाद कितनी है? चाइना की है 6.8, वियतनाम की है 5.8 और वर्ल्ड एवरेज है 4.5। इसका तात्पर्य ये हुआ बच्चों कि हमारी जो प्रोडक्टिविटी हो रही है वो कितनी कम है, आप देख सकते हैं। पूरे वर्ल्ड के एवरेज से भी हम बिलो हैं, चाइना से तो काफ़ी पीछे हैं और वियतनाम से भी पीछे हैं। तो ये 2014 के डाटा हैं, यानी कि 2050, 51 से 90 तक में आएंगे तो हमारी जो उत्पादकता होगी वो और भी बिलो जाएगी। फिर क्या है, गेहूं की उत्पादकता में आते हैं। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इंडिया जो है, भारत जो है वो 3.1, चाइना 6.5, यूके 9.0 और वर्ल्ड की जो एवरेज है, विश्व औसत है, वो 3.3। यानी हमारी स्थिति यहाँ भी वैसी ही है। हमारी प्रोडक्टिविटी क्या है, चाइना के कंपेयर में बहुत पीछे हैं और यूके तो बहुत आगे है, यूके 9.0 पे है। यानी हमारी जो प्रोडक्टिविटी है बिल्कुल बिलो है। इससे क्या होगा, बिलो है मतलब उत्पादकता यदि नहीं होगी तो हमारी खाद्यान्न की पूर्ति भी नहीं होगी, हमें खाद्यान्न के लिए दूसरे देशों पर निर्भर रहना पड़ेगा। अगला है हमारा मेज़, और मेज़ में यानी हम कहाँ पे आ रहे हैं, भारत की प्रोडक्टिविटी है 2.6, चाइना की है 5.8 और यूएसए की है 10.5 और वर्ल्ड एवरेज है 5.6। इसका तात्पर्य ये हुआ बच्चों कि हमारी जो उत्पादकता है वो क्या है, काफ़ी पीछे है। तो ये क्या है, हमारे देश की विशेष कृषि की विशेषता है। तो विशेषताओं में इसे रखा गया है कि हम कितना भी तकनीकी को प्रयोग में ला रहे हैं फिर भी हम अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा नहीं पा रहे। इसका अर्थ यह है कि हमें और भी कार्य की आवश्यकता है। अगली जो विशेषताएं हैं वो है वर्षा पर निर्भरता। तो बच्चों आप अच्छी तरह से जानते हैं, भली भांति जानते हैं कि हमारा देश बहुत सारे समस्याओं के साथ आगे बढ़ा है। दो सौ दो सौ वर्षों तक अंग्रेजों को झेला है और इसी का परिणाम ये हुआ कि हम तकनीकी विकास नहीं कर पाए। और उसी में एक और आया वर्ग कि हमारी जो कृषि थी वो किस पर निर्भर हो गई थी, पूर्णतः वर्षा पर, यानी मानसून पर। मानसून का जुआ कहा जाता था हमारा कृषि। बारिश हुई तो खेती होगी, बारिश नहीं हुई तो खेती नहीं होगी। तो बारिश पे निर्भरता जो है वो हमारे कृषि को बिल्कुल तोड़ मरोड़ कर रख दे रही है। आज ये हम लोग कह सकते हैं कि बहुत सारे नहरों का निर्माण हुआ है, तालाबों, कुआं, नलकूपों को ये सब कृषि के सिंचाई के लिए सुविधाओं, कृषि के सिंचाई की सुविधाओं में इन्हें अपनाया गया है, परंतु ये हर क्षेत्रों पे नहर नहर नहीं पहुंच पाए हैं। आज भी बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर कृषि जो है वो पूर्णतः बारिश पर ही निर्भर है। तो इस समस्या से हमें बाहर आना है। यदि हम बाहर नहीं आ पाते हैं तो हमारा कृषि क्या होगा, हमेशा की तरह धीरे धीरे हम पिछड़ते ही जाएंगे, आगे नहीं बढ़ेंगे। अगली जो विशेषता है वो हमारे देश में आधुनिक इनपुट का अभाव है। अब ये आधुनिक इनपुट क्या है? हमारे देश की परंपरागत कृषि चलती आ रही है और इस कृषि में हम क्या देख रहे हैं, इसके आधार पे हम देख रहे हैं कि जो आधुनिक इनपुट, अब ये आधुनिक इनपुट क्या है? हमारे देश की कृषि में परंपरागत रूप से मैंने क्या कहा कि बारिश को फॉलो कर रहे हैं, बारिश हो रही है तो कृषि हो रही है, बारिश नहीं तो कृषि नहीं, यानी वो सूखा पड़ा तो वो कृषि खत्म। और दूसरे भी चीज़ हैं, वो दूसरी चीज़ क्या है, हम फर्टिलाइज़र, आधुनिक केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जो केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं करते। बहुत सारे गांव, क्योंकि हमारा देश गांव, बहुत सारा भाग कहाँ है, गाँव में है, तो गांव के लोगों को इतना ज्ञान नहीं है। वो आज भी क्या कर रहे हैं, परंपरागत जो उर्वरक है उसका प्रयोग कर रहे हैं, गोबर का प्रयोग कर रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं, केमिकल फर्टिलाइज़र का प्रयोग नहीं कर रहे हैं। दूसरा क्या प्रयोग नहीं कर रहे हैं, हम कीटनाशक दवाओं का सही रूप से प्रयोग नहीं कर रहे हैं, सही बीजों का प्रयोग नहीं कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं जिसका प्रयोग कर कर हम अपने कृषि के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं, हम कीटनाशक को कीटों कीट से बचा सकते हैं जो हमारी फसल को बर्बाद करता है। तो ऐसे ऐसी मतलब आज भी हम इन्हीं परेशानियों के साथ घूम फिर रहे हैं, हम आधुनिक इनपुटों को प्रयोग नहीं कर रहे हैं। अगला है प्रच्छन्न एवं मौसमी बेरोजगारी। ये हमारे देश की कृषि की एक महत्वपूर्ण महत्व बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता है। अब ये क्या है, प्रच्छन्न बेरोजगारी और मौसमी बेरोजगारी। तो बच्चों ये क्या है, प्रच्छन्न बेरोजगारी और मौसमी बेरोजगारी। ये अधिकतर पाया गया कि हमारे देश की जो खेती थी, हमारे देश की जो कृषि थी, ग्रामीण परिवेश के जो लोग थे वो क्या थे, पूरा का परिवार, पूरा पूरा परिवार अपने खेत की जुताई, बुआई, ये सारे कार्य में लगे हुए थे। इसका तात्पर्य है कि जहां मात्र दो लोगों की आवश्यकता थी वहां छः से सात लोग कार्य कर रहे थे। तो काउंटिंग में तो हमने काउंट कर लिया कि इतने लोग रोजगार कर रहे हैं, इतने लोगों को रोजगार मिला है, इतने लोग कार्य कर रहे हैं, आर्थिक क्रिया कर रहे हैं, परंतु ये आर्थिक क्रिया थी नहीं थी। ये क्या थी, एक प्रच्छन्न बेरोजगारी है हमारे देश की। क्या है ये सबसे बड़ी एक दुर्भाग्य भी कह सकते हैं, और ये हमारे देश के कृषि की विशेषता है। क्या कि प्रच्छन्न बेरोजगारी है। घर के सारे लोग मिलकर खेती पे लग गए, जहाँ इतनी आवश्यकता नहीं है। कम आवश्यकताओं में नई तकनीक को यूज करके नंबर ऑफ पीपल को कम किया जा सकता है, वो नहीं किया जा रहा था। और अगली क्या थी? मौसमी बेरोजगारी। अब ये मौसमी बेरोजगारी क्या है बच्चों? तो मौसमी बेरोजगारी यानी वह वह बेरोजगारी यदि बारिश हुई तो खेती होगी और बारिश नहीं हुई तो खेती नहीं होगी। यानी हमारी पूर्ण निर्भरता कहाँ पे थी? बारिश पे थी। अब ये जानना अति आवश्यक है कि मौसमी बेरोजगारी क्यों कह रहे हैं हम लोग। मौसमी बेरोजगारी इसलिए कह रहे हैं कि यदि बारिश हुई तो यानी खेती होगी, खेती यानी हमें खेती में कार्य करने के लिए लोगों की आवश्यकता होगी। बारिश हुई, सब सपोज हम लोग धान की खेती का उदाहरण लेते हैं। धान बुआई के पहले अच्छे से बारिश हो गई तो उसके लिए हम क्या तैयार करते हैं? नर्सरी तैयार करते हैं, तो उसके लिए लोग चाहिए, तो खेत की जुताई हुई और नर्सरी हो गई। उसके बाद बहुत अच्छी बारिश हुई तो खेतों को तैयार किया गया और वहाँ पे अब क्या चाहिए? रोपाई। वो नर्सरी से उगाकर हम क्या करेंगे? रोपाई करेंगे। तो रोपाई के लिए भी क्या चाहिए? मजदूर चाहिए, तो मजदूर को लाना पड़ेगा, यानी उन्हें रोजगार मिलेगा। अब वो आगे क्या करेंगे? रोपाई करेंगे। रोपाई के बाद क्या होगा? यानी उन्हें क्या हुआ? बारिश हुई, अच्छी मौसम हुए तो उन्हें रोजगार की प्राप्ति हुई। और यही परिस्थिति बदल जाएगी। कब बदलेगी? मान लीजिए नर्सरी तैयार हो गया, सब कुछ हो गया, लेकिन इस वर्ष बारिश नहीं हुई। इस वर्ष बारिश नहीं हुई यानी कि जो रोपाई के लिए वो मजदूर जो जा रहे थे, वो महिलाएं या पुरुष जो जा रहे थे, उन्हें उस वर्ष वो रोजगार नहीं मिला। तो हमारे देश की कृषि की एक बहुत बड़ी समस्या, विशेषता, सारी चीज़ों को सम्मिलित किए हुए हैं कि हमारे देश में कैसी बेरोजगारी है, प्रच्छन्न और मौसमी, और ये किसका कहाँ पे है, तो ये कृषि क्षेत्र पे पाया जाता है। अगला है हमारा कम विपणन अधिशेष। अब ये क्या है? विपणन, विपणन यानी बचत। हम लोग क्या कर रहे हैं? हमारे देश में क्या थी? कृषि की उत्पादकता कम है। उत्पादकता कम है यानी हम इतना ही उगा पाते हैं कि जिससे हमारी क्या हो सके, हम अपनी आवश्यकताओं को पूरा कर सकें। तो हमारे देश में इतने अनाज नहीं अच्छे से उग पाते हैं कि जिसके को हम कहाँ पे डाल सके, बचत में डाल सके, सरप्लस में जा सके। तो हमारी जो विपणन अधिशेष है वो क्या है, काफ़ी कम है। ये भी एक कृषि की विशेषताओं में है। अगली जो विशेषता है वो है आदिम तकनीक यानी परंपरागत तकनीक। आज भी हमारा देश परंपरागत तकनीकों पर निर्भर कर रहा है। आज भी हमारा देश सभी जगहों पर क्या करते हैं, परंपरागत तकनीक मतलब क्या, हल के द्वारा जोत हो रही है, पुराने बीजों का प्रयोग किया जा रहा है, उर्वरकों का प्रयोग नहीं किया जा रहा है, कटाई के लिए वही हंसुआ का प्रयोग किया जा रहा है। इन सभी चीज़ों को क्या किया गया, इसके कारण हमारे देश में क्या हो रही है, टेक्नोलॉजी की क्या हो रही है, लैक। हमने क्या कर रहे हैं, लैक ऑफ टेक्नोलॉजी के कारण आज भी हम परंपरागत तकनीकों पर निर्भर कर रहे हैं। तो बच्चों, इस प्रकार आपने देखा कि हमारे भारतीय कृषि का महत्व क्या है और उसकी विशेषताएं क्या हैं। उन विशेषताओं में हमने बहुत सारी चीज़ों को देखा कि हमारा दे हमारे देश में आज भी हम परंपरागत तकनीक के कारण परेशान हो रहे हैं, हमें हमारे पास सिंचाई की सब सुविधाएं नहीं हैं। आज भी हमारे देश की रोज जो बेरोजगारी है वो कहाँ पर है, कृषि के ही कारण है। तो इन सभी महत्व और विशेषताओं के आधार पर हम आगे की चर्चा करेंगे कि हमारे देश की कृषि की क्या-क्या समस्याएं हैं और इन सभी की चर्चा बच्चों हम अगली कक्षा में करेंगे। नमस्कार।